Welcome to Ghatna study. दोस्तों, दृष्टि समसामयिक current affairs से संबंधित 10 प्रश्न इस वीडियो में रहने वाले हैं जो भी हाल ही में हुई घटनाओं पर आधारित हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, 6 जनवरी 2024 को देश का पहला सूर्य मिशन आदित्य एल वन सफलतापूर्वक लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट पर पहुंचा। दूसरा कथन है, इसके साथ ही भारत अमेरिका और चीन के बाद सौर मिशन भेजने वाला विश्व का तीसरा देश बना। अब पूछा गया है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है या सही है। राइट ऑप्शन है ए, केवल पहला कथन सही है। 6 जनवरी 2024 को देश का पहला सूर्य मिशन आदित्य एल वन सफलतापूर्वक लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट पर पहुंचा है। इस प्रश्न से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सूर्य मिशन आदित्य एल वन मिशन चर्चा में क्यों है? 6 जनवरी 2024 को देश का यह पहला सूर्य मिशन सफलतापूर्वक लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट पर पहुंचा। मिशन ने इस बिंदु तक पहुंचने के लिए 127 दिन में 50 लाख किलोमीटर दूरी तय की है। इसके साथ ही भारत, अमेरिका, यूरोप संघ, जापान और चीन के बाद सौर मिशन भेजने वाला विश्व का पांचवां देश बना है। इसरो के अनुसार Aditya L one Lagrange point first पर हॉलो ऑर्बिट में स्थापित हो गया। होलो ऑर्बिट क्या होता है? यह अंतरिक्ष में एक कक्षा होती है जो एल वन बिंदु के चारों ओर घूमती है। इसका आकार एवं इसका आकार एक आयाम में 6 लाख किलोमीटर और दूसरे में 1 लाख किलोमीटर होता है। अगला प्रश्न है, 19 दिसंबर 2023 को किस मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपॉजिटरी पोर्टल लॉन्च किया गया है? राइट ऑप्शन है सी, खान मंत्रालय के द्वारा। संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपॉजिटरी NGDR portal ये लॉन्च किया गया है 19 दिसंबर 2023 को और लॉन्च करता है खान मंत्रालय। राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपॉजिटरी क्या है? यह पूरे देश में भूवैज्ञानिक जानकारी तक पहुंचने और साझा करने और उसका विश्लेषण करने हेतु एक व्यापक ऑनलाइन मंच है। NGDR पहल कार्यान्वित है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण GSI और Bhaskaracharya institute of space application and geo informatics BISAGN के नेतृत्व में। अगला प्रश्न है, फरवरी 2023 में भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 कहाँ आयोजित हुआ आयोजित होगा? राइट ऑप्शन है ए, नई दिल्ली में। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 आयोजित होगा नई दिल्ली में। ऑप्शन ए राइट आंसर है। इससे संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 आयोजित होगा एक से तीन फरवरी 2024 के मध्य। भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में आयोजित होगा। यह मोबिलिटी क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है जो इंजीनियरिंग उत्कृष्टता और टिकाऊ समाधानों के प्रति भारत के समर्पण को प्रदर्शित करता है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू दोनों ही ऑटोमोटिव दिग्गज अपने इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक हाइब्रिड, सीएनजी और जैव ईंधन से चलने वाले वाहनों का प्रदर्शन करेंगे। अगला प्रश्न है, एक जनवरी 2024 को किसने Power Grid Corporation of India Limited के नए अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? Power Grid Corporation of India Limited के नए अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक के रूप में ऑप्शन डी आर के त्यागी ने पदभार ग्रहण किया है। इस प्रश्न से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आर के त्यागी एक जनवरी 2024 को Power Grid Corporation of India Limited के नए अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया है, इसीलिए ये चर्चा में रहे हैं और इन्होंने स्थान लिया है श्रीकांत कांडीकुप्प का। पावर ग्रिड के बारे में यह सार्वजनिक क्षेत्र की विद्युत पारेषण महारत्न कंपनी है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। मुख्यालय है गुरुग्राम, हरियाणा। अगला प्रश्न है, चार जनवरी 2024 को किसने भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया है? राइट ऑप्शन है ए दिनेश के त्रिपाठी। भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया है दिनेश के त्रिपाठी ने। इससे संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी चार जनवरी 2024 को भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया है, इसीलिए ये चर्चा में रहे हैं। इससे पूर्व वह पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के रूप में कार्यरत थे। वह एक जुलाई उन्नीस सौ पचासी को भारतीय नौसेना में शामिल हुए थे और उन्होंने नेवल हायर कमांड कोर्स पूरा किया और वर्ष 2007 से 2008 में US naval war college Newport Rhode Islands में भी भाग लिया, जहां उन्होंने प्रतिष्ठित Robert E Bateman international award जीता। वर्तमान में एडमिरल आर हरिकुमार नौसेना प्रमुख हैं। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2023 में किसे राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण का नया कार्यकारी अध्यक्ष मनोनीत किया गया है? तो राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के नए कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं न्यायमूर्ति Sanjiv Khanna. Option B right answer है। संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, न्यायमूर्ति राजीव खन्ना उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश हैं। ये चर्चा में क्यों है? दिसंबर 2023 में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण एन ए एल एस ए के नए कार्यकारी अध्यक्ष मनोनीत किए गए हैं। इसके द्वारा मनोनीत किसके द्वारा ये मनोनीत किए गए हैं? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। इन्होंने स्थान लिया है न्यायमूर्ति संजय किशन कौल का।
अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला किस राज्य की पहली महिला डीजीपी नियुक्त हुई हैं? तो आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला ऑप्शन डी महाराष्ट्र राज्य की पहली महिला डीजीपी नियुक्त हुई हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर है महाराष्ट्र। इससे संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रश्मि शुक्ला वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं और ये जनवरी 2024 में महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी नियुक्त हुई हैं, इसीलिए चर्चा में रही हैं। इससे पूर्व वह सशस्त्र सीमा बल की महानिदेशक थी और उन्होंने स्थान लिया है रजनीश सेठ का। यह वर्ष 1988 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं। अगला प्रश्न है, जनवरी 2024 में नेपाल भारत संयुक्त आयोग की सातवीं बैठक 2024 कहाँ आयोजित हुई है? राइट ऑप्शन है बी काठमांडू में। नेपाल भारत संयुक्त आयोग की सातवीं बैठक 2024 आयोजित हुई है, ऑप्शन बी काठमांडू में। संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, नेपाल भारत संयुक्त आयोग की सातवीं बैठक 2023 आयोजित हुई है 4 से 5 जनवरी 2024 के मध्य काठमांडू नेपाल में। भारत का प्रतिनिधित्व किया है विदेश मंत्री एस जयशंकर और इस बैठक के दौरान नेपाल ने भारत के साथ बिजली निर्यात का दीर्घकालिक समझौता किया। इसके तहत नेपाल अगले 10 वर्षों में भारत को 10,000 मेगावाट बिजली बेचेगा। इसके अलावा भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और नेपाल के विदेश मंत्री एन पी सऊद ने 3 सीमा पर ट्रांसमिशन लाइनों का उद्घाटन किया। अगला प्रश्न है, 3 जनवरी 2024 को किसने विदेश मंत्रालय एमईए के नए प्रवक्ता के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं रणधीर जायसवाल और राइट ऑप्शन है बी। इनसे संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रणधीर जायसवाल भारतीय विदेश सेवा आईएफएस के वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के अधिकारी हैं और ये 3 जनवरी 2024 को विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं, इसीलिए चर्चा में रहे हैं। इससे पूर्व वह न्यूयॉर्क में कांसुल जनरल रह चुके हैं और इन्होंने स्थान लिया है अरिंदम बागची का। अगला प्रश्न है, 7 जनवरी 2024 को इक्यासीवां गोल्डन ग्लोब पुरस्कार वितरण समारोह में सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा का पुरस्कार किस फिल्म को प्रदान किया गया है? तो राइट ऑप्शन है सी ओपेनहाइमर। इक्यासीवां गोल्ड ग्लोब पुरस्कार वितरण समारोह सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा का पुरस्कार मिला है ओपेनहाइमर फिल्म को। राइट ऑप्शन है सी ओपेनहाइमर। इक्यासीवें गोल्डन ग्लोबल पुरस्कार 2024 से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ये 7 जनवरी 2024 को Beverly Hills Los Angeles California में आयोजित एक समारोह में प्रदान किए गए। प्रमुख वर्गों में प्रदत्त पुरस्कार कुछ इस प्रकार है। सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा के अंतर्गत ओपेनहाइमर है और मोशन फिल्म ड्रामा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले अभिनेता हैं सिलियन मर्फी फिल्म ओपेनहाइमर से।
सर्वश्रेष्ठ मोशन फ़िल्म संगीत या हास्य वर्ग पुअर थिंग्स। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री हैं Lily Gladstone film Killers of the Flower Moon. सर्वश्रेष्ठ मोशन फ़िल्म है संगीत या हास्य वर्ग पुअर थिंग्स। मोशन फ़िल्म संगीत या हास्य में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले अभिनेता हैं Paul Giamatti film the Holdovers. सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री हैं Emma Stone film Poor Things और मोशन फ़िल्म में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले सहायक अभिनेता हैं Robert Downey Junior film Oppenheimer से और सहायक अभिनेत्री हैं doctor Da'Vine Joy Randolph film the Handover से। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक हैं क्रिस्टोफर नोलन फ़िल्म ओपेनहाइमर से और सर्वश्रेष्ठ स्क्रीन प्ले जस्टिन ट्राइट एवं Arthur Harari film Anatomy of a Fall से। सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फ़िल्म है the boy and the heron और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा नॉन इंग्लिश लैंग्वेज फ़िल्म है Anatomy of a Fall. Thanks for watching.